इंकलब टीव प्रैम्टेन समाचार में आपका स्वागत है जो किसान 86% छोटा किसान मुक्ती के लिए परशान हो रहा है कॉंग्रेस वाफसर नहीं देना चाहते है इसलिसका पुरा विरोत कर रहे है तो मित्रोत पुरा विस्तार से बोलना पड़ा लेकिन सारे फैक्स को संदेना जरूई था तो मुझे अपनी होड़ से इतना ही कहना है नवी आरोपन तो कॉस्टिंस यू कन आसको जाएंगी प्रिफिंग के ओपर जो भी आप प्रस्न पूछना चाहते हैं अंतरी जी से सब्सक्राइब कर देख रहा था यह सवाल कल भी पूछा गया था और मैं उमीद करता हूं कि आवाज भी साथ आफी की थी अचाह कोई बात नहीं थीक है और I'm sorry why was she has been a distinguished member of our cabinet we three members of cabinet sitting here she was a part of the cabinet चर्चा हुई थी वहाँ पर बात नहीं गई थी और उन्हें अपनी कुछ बात कहीं थी कि legally possible है कि नहीं उसको मैं नहीं clarify किया था कि भारत में समिधान में भारत को यह पावर है किन सरकार अब बाकी वह किस कारणों से उन्हें में विरोथ किया उस पर मुझे कुछ नहीं कहना है बर हम इतना ही कहेंगे कि हर सिम्रद जी हैस बने वरी डिस्टिंग्विश्ट कलीग इन दे कांसल अफ मिनिस्टर फ़द लास्ट सो मेनी येर्स और मुड लाइक तो रिमेंबर लाइक दा सब्सक्राइब अपनी मंजूरी ना दे हैंगे और साथी साथ विपक्ष ने राश्पती को एक चिठी भी लिखी और ये मांग की है कि जो किसान बिलकल पारित हुआ है उसको राश्पती अपनी मंजूरी ना दे हैं मेरा जवाब बहुत सीधा है महामहिम राश्पती जी का विवेक है सदन के द्वारा पारित है देश के हित में है किसानों के हित में है उन्हें चिठ्थी लिखी है महामहिम राश्पती जी विवेक से पने रिड़े करेंगे वो सदन से suspended है मैंने कानून पढ़ दिया उनको सदन के छेते से बाहर जाना चाहिए ठीक है? यह साफ कह दिया जहां तक पहला सवाल है मैंने स्वाइम अपनी टिपणियों में कहा कि हम मानी हरिवांश जी का विशे चुनाओ का विशे नहीं बनाना चाहते है ये एक बहुत ही प्रामानिक आदर निये मर्यादा से भरे हुए अंतराश्य एस्तर के विक्तित्व का अपमान हुआ है जिसके करण देश को भी चोट पहुँची है संसिदिये मर्यादा तार-तार हुई है और वो बिहार के हैं बिहार उनकी कर भूमी भी रही है जन भूमी भी बिहार से सटे हुए है सरीयों के उस पार तो उसके करण बिहारियों को बहुत दुख हुआ है यह हम कहना चाहते है और हाँ जिस तरह से कॉंग्रेस पार्टी और आर्जेडी खामोश रही उनके साथ हुए अपमान को देखती रही देखती नहीं उसको बगाज उत्ते जित किया और एक तो मंत्री उपर आगर के नाच रहे थे दस साल मंत्री रहे हैं उनके मेंबर एक टेबल पर भी थे यह बाद बताई जाएगी बिहार को बिल्कुल बताई जाएगी आगर चाहिए यह नाच बाद बाद एक रजाएगा रज़ी को भी लास कुस्टिम ट्रेख साथ दो माने संवानिय मंत्री आप टि सब्सक्राइग साथ टेखती बाद बाद देखती इस दो प्रदान मंत्री ने तीन बार देश को आश्वस्त किया, कि MSP नहीं बदलेगी, MSP नहीं हटेगी, जो MSP की विवस्ता है वो चलेगी, और हमने प्रदान मंत्री के आश्वाशन को आज पूरा करके दिखा दिया, आज ही MSP लागू कर दिया, पहली बार, उन्होंने कहा, मानी रक्षा मंत्री जी ने कहा, कृष्णी मंत्री जी तोमर जी ने हाउस में कई बार कहा, और बाकी कर ह हम लोग सब लोग टीवी पर थे, तो हम सब लोग टीवी पर कहा, तो इसके अलावे क्या स्वासन चाहिए, इतने आदर्निय पधान मंत्री जी ने खुद कह दिया और आज कैबिने इसको इंप्लिमेंट करके दिखा दिया, तो इसका कोई मतलब नहीं है, जहां तक कॉंग् पार्टी तो इजिटेशन बहुत करती रहती है, फुट भी बोलती है, राफिल पर देखा, क्या-क्या नहीं कहा, और जनता ने क्या जवाब दिया, एक-एक करके जब बात सामने आएगे कि किस तरह छोटे किसानों के हितों के खिलाफ खड़ी है कॉंग्रेस पार्टी, और एक आप दोनों में से जो भी दो सवाल छोटा-छोटा है, एक तो प्यूस जी एक गर्व की बाद आप आज ने आज ही आपने एक रिप्लाई भी दिया है, लोग सवाब में, लग रहा है कि आत्म निरवर भारत की बढ़ते कदम है कि चाइना से जो इंपोर्ट हुआ है, व आपको लग रहा है कि बाकी जो बिल वहां पारित होने में काफी मुश्किल होगी और इस कारण से जो संसद आप चाहते हैं कि कोरोना कारण से चोटा हो, वो चोटा नहीं हो पाएगा, आपके पहले सवाल का जवाब मानिय प्यूश्य देंगे, आपके दूसरे सवाल का को सफल बनाने के लिए प्रतिबद है, हमने कई सारे काम किये हैं, मानिय वित्व मंत्री ने आत्मनिर्भर भारत का बीस लाग क्रोड का पैकेज देश के समक्ष रख है, सभी मंत्री और पूरा देश की सरकारी विवस्था, इसमें जुटी विये के भारत को आत्मनिर्भर भी बनाने हैं, और विदेश के ऊपर निर्भर रहने से देश में कितना खत्रा हो सकता है, वो हमने कोविड काल में देखा, जब कोविड में लॉकडाउन करना पड़ा, उसकी जानकारी आप सब को है, भारत में टेस्टिंग किट्स नहीं थे, पीपीज नहीं थे, मास बना काने की शमता परियाप नहीं थी, वेंटिलेटर की कमी थी, लेकिन ये देश के हमारे छोटे लगू द्योग, बाकी उद्धमियों में इतनी ताकत है, कि हमने मातरत तीन महिने में सिर्फ देश की रिक्वार्मेंट पूरी नहीं की, आज एक्सपोर्ट करते हैं हम पीपीज एक्सपोर्ट करते हैं वेंटिलेटर, एक्सपोर्ट करते हैं मास्क, ये इस देश की शमता है, जो पूरे विश्व को सेवा करने में जुटी है, और आगे चलके आत्मनिरबर्त भारत के तहत, भारत पूरे विश्व की सप्लाई चेंज में, भारत पूरे विश्व में भा हुआ हुआ समान अच्छी गुणवत्ता वाला समान और बड़े रूप में भेजे और बड़े रूप में भारत में लोगों को काम के अफसर मिले उसमें जुटा हुआ है मुझे आपको दो अकड़े देने हैं जो आपको दिखाएगा कैसे मान्य प्रदान मंत्वी नरेंद्र पंद्रा दिन में एक से पंद्रा सप्टेंबर के बीच पिछले वर्ष एक से पंद्रा सप्टेंबर के बीच जो निर्यात हुआ था एक्सपोर्ट हुआ था उससे दस प्रतिशत अधिक है there is a 10% growth in the export from India in the first 15 days of September दूसरा रेलवे जो freight carry करता है माल गाड़ी जो माल होती है एक जगा से दूसरे जगा देश में पहुचाती है उसमें पहली से 20 सब्टेंबर तक कल तक पहले 20 दिनों में पिछले पहली से 20 सब्टेंबर 2019 के निस्बत 13 प्रतिशत की व्रिद्धी हुई है 13% growth in the freight carried by Indian railways in the first 20 days of September मैं समझता हूं यह दोनों बहुत महत्वपूर्ण आकड़े हैं दर्शाते हैं कि अर्थवेवस्ता फिर तेजगती से समानने होते जा रही है कुछ sectors छोड़के साधारन तक कई sectors अब पिछले वर्ष के लेवल कई sectors उससे अधिक लेवल पर चल रहे हैं सर्विसे सेक्टर ने देश का मान सनमान रखा पूरे लोगडाउन के दौरान भारत में जो जो कमिटमेंट्स थी इंटरनाशनल IT की BPO की मान्या रवी शंकर जी के नित्रतों में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेड़नाच से हमने उस पूरे सर्विसेस को पूरे इस दोरान चालू रखा और विश्व ने भारत की सराना किये कि भारत is a trusted partner in global trade यह जो विश्वास पाया है मैं समझता हूँ यह मान्या प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो अंतर राष्ट्रिय चवी भी बढ़ी है देश की चवी बढ़ी है और देश की विश्वस देता बढ़ने से आगे चलके इसमें बहुत बड़े रूप म व्रिद्धी होगी मान्या रविशंकर प्रसाद जी ने डिटेल में पार्लिमेंट के प्रोसीडिंग के बारे में और आज जो कुछ ब्योस के उत्तर उसके बारे में उत्तर दिया है मैं इतना है कहना चाहता हूं धड़ा-धड़ पारित नहीं हो रहा है लोकसभा और राज हुआ है आज के दिन छोड के, except today, every day one or two bills we have passed both in Lok Sabha and Raj Sabha, Lok Sabha we have almost completed all the 11 ordinance which were pending, which were due to be through in the house and in Raj Sabha, nine we have passed, only banking regulation and essential commodities, these two ordinance have to be passed in Raj Sabha. remaining, all the nine have passed in Raj Sabha also, only from yesterday, this problem is being created, but I am quite confident, taking confidence into the all other parties also, we are moving ahead and as Manny Ravi Shankar Prasadji told just now, yesterday also we had more than 110 member support in the Raj Sabha and tomorrow also it will continue, we will not have any problem, those present, naturally and Congress had only 70, Congress and other opposition together, they had 72 yesterday, so we have absolutely no problem and I am quite confident, we will go ahead and as far as the reducing the time of the session, that any such decision, it is not taken, but the proposal had come from, in fact to tell you from the opposition itself, but government is very keen, whatever the pending bills and the ordinance are there, all those should be completed and whatever the other issues also they want to raise, we are ready, they had raised the issue of the GST, today we are ready for that, but they did not accommodate themselves, it is the most unfortunate and other things also, whatever they ask, we are ready. Just to supplement what Mr. Deeb Prasadji has said, you will have seen today that Chairman Sahab has called upon that, who had moved the motion to the church to the church, this is very important, and in addition to saying that those who have been suspended, they will not participate, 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 so this is the first thing. Sir, I want to thank you for your support, friends thank you very much. If you liked our video, please like, share and subscribe, don't forget to comment. Thank you very much. As always, we found out. Thank you. झाल झाल